दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका परीक्षा खबरी में। आज है 29 मई 2020। सुबह की इस वीडियो में परीक्षाओं जुड़ी खबरें और current affairs देखते हैं। तो परीक्षाओं जुड़ी कोई नई अपडेट नहीं है, जो थी कल हमने बताई। बहुत जल्द रिजल्ट आपका 2018 का सामने होगा। आप सभी को अग्रिम बधाई। current affairs देख लेते हैं। आपको बताना चाहता हूं कि unacademy लर्निंग ऐप अगर आपने डाउनलोड इंस्टॉल किया है तो केवल उसको यूं ही ना रहने दें, उसका पूरा उपयोग करें। सब्सक्रिप्शन लें कोर्सेज जो प्लस कोर्सेज हैं और आनंद उठाएं वहाँ के प्लस कोर्सेज का व्यापक रूप से तैयारी करने का। 29 मई को अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 29 मई 1953 को नेपाल के तेनजिंग नॉर्गे और एडमंड हिलेरी न्यूजीलैंड के जो थे, इन दोनों ने सफलता पाई थी एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने की, जो कि अभी तक असंभव था, अगम्य था। 1953 तक, 29 मई 1953 के पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था। इतने ऊंचे पर्वत शिखर पर जिसकी ऊंचाई की कोई था उस समय नहीं थी, बाद में 8848 मीटर ये, हालांकि उसके पहले भी ब्रिटिश जो सर्वे था उसमें इसकी ऊंचाई लगभग इतनी ही बताई गई थी, लेकिन फिर भी वो उसकी पुष्टि नहीं हो पाई थी। बाद में हालांकि इसकी पुष्टि हुई 8848 मीटर, सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा भी 8848 मीटर बताई गई। बस चाइना ही इसकी जो ऊंचाई बताता है 8844 मीटर बताता है, और इसी को साबित करने के लिए हालिया उसने कई अभियान भी चलाए हुए हैं। उसका कहने का ये भी तात्पर्य है कि 2015 में जो नेपाल में भूकंप आया था उससे भी एवरेस्ट की ऊंचाई थोड़ी सी घटी है। खैर ये सब अन्य बातें, आइए पहले चर्चा कर लेते हैं इस पर। तो तेनजिंग नॉर्गे और एडमंड हिलेरी जो कि न्यूजीलैंड के हैं, उन्होंने सफलता पाई। 2008 में जब तेनजिंग नॉर्गे की मृत्यु हो गई तो अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस मनाने का फैसला लिया गया। किसके द्वारा? नेपाल के द्वारा। नेपाल के नागरिक थे ये। एवरेस्ट की बात करें तो जब इसके बारे में खोज हो रही थी, इसकी ऊंचाई के बारे में पता लगाया जा रहा था, तो इसका जो नाम रखा गया था XV नाम रखा गया था इसका। इसको अगर अंकों में बदलें तो 15 होता है, ठीक है, तो 15, चोटी नंबर 15 इसका नाम रखा गया था। एवरेस्ट समुद्र तल से ऊपर पृथ्वी का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। समुद्र तल से आपको पता है कोई ऊंचाई अगर मापी जाती है उसका मापक समुद्र तल से ऊंचाई लिया जाता है, लेकिन अगर आधार से चोटी तक ऊंचाई देखा जाए तो मौना किया जो कि हवाई द्वीप अमेरिका में है स्थित, 10,210 मीटर इस पर्वत की ऊंचाई है। मौना किया एक ज्वालामुखी पर्वत।
ठीक, तो आधार से चोटी तक की ऊंचाई में मौना किया सबसे ऊंचा है, लेकिन अगर ऊंचाई पूछेगा या समुद्र तल से ऊंचाई पूछेगा तो पृथ्वी का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर यही है, माउंट एवरेस्ट है। माउंट एवरेस्ट को दो तरफ से उस पर चढ़ाई हो सकती है, तिब्बत की तरफ से और नेपाल की तरफ से। आपको पता है तिब्बत की तरफ तो चीन का पूरा नियंत्रण है, अब चीन नेपाल की तरफ भी नियंत्रण करना चाहता है। नेपाल की कई बार एक बार ऐसा ही हुआ था कि उसने अपने नक्शे में दिखा दिया था एवरेस्ट को अपने हक में। तो अभी चाइना का यह है कि एवरेस्ट को अपने कब्जे में लेकर के एवरेस्ट को एक पर्यटन स्थल बना दे और उससे आर्थिक अपना जो है अपना आर्थिक विकास करे। तो इसके लिए इसने क्या काम किया है, 6500 मीटर ऊंचा एक टावर खड़ा कर दिया है। यहाँ की एक कंपनी है हुआवेई, आपको पता हो हुआवेई एक कंपनी है, उसने 5G tower खड़ा कर दिया है। इंडिया में देखिए 4G tower ही नहीं काम करता सही से, और चाइना ने एवरेस्ट तक पहुंचा दिया 5G tower. क्यों पहुंचा दिया? ताकि वहां लोगों की रुचि बढ़े जाने में, लोग वहां से वीडियोग्राफी कर पाएँ, वीडियो संदेश भेज पाएँ, वहां से वीडियो कॉलिंग करके दिखा सकें देखो हम एवरेस्ट पर हैं। तो पिकनिक स्पॉट एक तरह से बन ही गया है। हर साल पता नहीं कितना कचरा वहाँ से निकलता है। अभी और ज़्यादा इसमें प्रगति देखी जाएगी और ज़्यादा पर्यटक आकर्षित होंगे। तो एक प्रकार से चाइना इस तरह का अपना जो है माहौल क्रिएट कर रहा है। दूसरी बात है कि भारत पर भी निगरानी रख सकता है। जब एवरेस्ट पर इतनी ऊंचाई तक वो कैमरा पहुंचा देगा तो इतनी ऊंचाई से भारत के किसी भी जगह की जहां पर चाइना चाहता है वहां पर निगरानी रख सकता है। तो ये भी गौर करने वाली बात है। और इसमें नेपाल की इस समय जो माओवादी माओइस्ट सरकार है, चाइना की तरफ से किस तरफ से झुकी हुई है। चाइना एकदम से जैसे कि उसके ऊपर उसके कंधे पर बंदूक लेकर के चल रहा है इस समय, तो वो तो आपको दिख ही रहा है। तो कुछ भी संभव है वर्तमान हालातों को देखते हुए चाइना नेपाल के मध्य कुछ भी किसी भी हद तक मित्रता ये जा सकती है। अच्छा, एवरेस्ट को नेपाल में सागर माथा कहते हैं और तिब्बत स्वर्ग का देवता इसको कहते हैं। सागर माथा का जो अर्थ होता है, और तिब्बत में चोमोलुंगमा जिसका अर्थ होता है पर्वतों का राजा, चोमोलुंगमा तिब्बत में कहते हैं इसको। और संस्कृत में इसको देवगिरी कहते हैं, एवरेस्ट को देवगिरी कहते हैं। एवरेस्ट एक वैज्ञानिक थे, उनके नाम पर यह नाम रखा गया है माउंट एवरेस्ट। तो 8848 मीटर इसकी ऊंचाई है। चाइना 8844 मीटर का दावा करता है। इसके लिए वो प्रेक्षण अपना जो है शोधकर्ताओं को ही भेजता है। 2 o'clock rule किससे संबंधित है? तो माउंट एवरेस्ट से ही संबंधित है। अगर पूछ ले कभी एग्जाम में 2 o'clock rule, तो ये क्या है कि 2 बजे के पहले 2 बजे तक मैक्सिमम उसमें पहुंचना ही पहुंचना होता है, क्योंकि उसके बाद मौसम वहां पे अचानक बदलना शुरू हो जाता है और स्थितियां बहुत ही विकट हो जाती हैं। तो इसलिए 2 o'clock वहाँ पर एक रूल बनाया गया है एवरेस्ट पे। तो ये माउंट एवरेस्ट की कहानी है, महत्वपूर्ण, जो परीक्षाओं से संबंधित है, आपके पूछ सकता है। The eco bog ये क्या है? तो जेके रॉलिंग्स की एक नई पुस्तक है। हैरी पॉटर के लेखक हैं जेके रॉलिंग्स, आपको पता है हैरी पॉटर जो बच्चों के लिए एक सीरीज आई थी जिस पर एक मूवी बन चुकी है, वो भी जेके रॉलिंग्स ने लिखी थी। अब बच्चों के लिए ही कोविड-19 में मनोरंजन प्रदान करने के लिए the eco bog नामक नई पुस्तक लिखी है और बहुत जल्द आप देखेंगे कि the eco bog पे भी ज़रूर कोई ना कोई मूवी बनेगी। अब देखते हैं हॉलीवुड बनाता है कि बॉलीवुड बनाता है। कैचअप क्या है? तो फेसबुक ने नई कॉलिंग एप्लीकेशन लॉन्च की है जिसमें 8 लोगों के समूहों का समन्वय हो सकेगा। 8 लोग, परिवार की जो समूह है, मित्र मंडली है, एक साथ बात कर सकेगी। कैचअप एप्लीकेशन है, फेसबुक ने लॉन्च किया है calling application. W first telescope ये क्या है दोस्तों? 2025 में लॉन्च होने वाली नासा की अगली पीढ़ी की दूरबीन है, जो कि 2025 में नासा जो है लॉन्च करेगा। इसको अब नया नाम दिया गया है नैन्सी ग्रेस रोमन टेलीस्कोप या फिर रोमन टेलीस्कोप। ये किसके सम्मान में दिया गया है? तो नासा की पहली प्रमुख खगोल शास्त्री जिन्होंने दूरबीनों के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, उनके योगदान के सम्मान में, उनके सम्मान में नैन्सी ग्रेस रोमन टेलीस्कोप इसका नाम, या रोमन टेलीस्कोप इसका नाम होगा, डब्ल्यू फर्स्ट टेलीस्कोप का। तो 2025 में लॉन्च होने वाली नासा की अगली पीढ़ी की ये दूरबीन होगी। और इसका जो पुराना नाम था wide field infrared survey telescope था, ठीक है। ये स्पेस ऑब्जर्वेटरी रहेगी नासा की 2025 में जो कि लॉन्च होगी। तो इसका कार्य अभी चल रहा है, 2020 में ही इसके कंप्लीट होने के चांसेस हैं। तो 2025 में लॉन्च होगी नासा की। नासा के बारे में मैंने आपको बताया था कि ये अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी है जिसका फुल फॉर्म है National Aeronautics and Space Administration. 29 जुलाई 1958 को इसकी स्थापना हुई थी और इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। और अगर आपने लर्निंग ऐप अभी तक डाउनलोड न किया हो, unacademy लर्निंग ऐप, तो इसको डाउनलोड इंस्टॉल कर लें। यहाँ पर कोई भी विषय, किसी भी एजुकेटर को आप सर्च करेंगे, कोई टॉपिक सर्च करेंगे, आपको मिल जाएगा। आप आराम से पढ़ाई कर सकते हैं या फिर चाहें तो सब्सक्रिप्शन लेकर के पढ़ाई कर सकते हैं। सब्सक्रिप्शन आपको 1 मंथ से लेकर के 2 साल तक के उपलब्ध हैं, अर्थात 1 साल 1 महीने से लेकर आप 2 साल तक का एडमिशन ले सकते हैं। प्रशुल्क कुछ उसमें लगेगा, जो भी सब्सक्रिप्शन चार्जेस हैं देकर पढ़ सकते हैं। हमारा रेफरल कोड अगर आप यूज़ करते हैं, रेफरल कोड है UD10 मेरा, ये यूज़ करते हैं तो किसी भी कोर्स में आपको छूट मिल जाएगी, ठीक है। तो इसको अवश्य अगर आपको ज्वाइन करना है तो UD10 referral code अवश्य यूज़ करिएगा, ठीक है ना। तो 12 महीने का कोर्स में जैसे 7,000 रुपये आपका लग रहा है, तो 24 महीने कोर्स में उसी कोर्स में 9100 रुपये लगेंगे। तो आपका 2 वर्ष का जो फ़ी रहेगी वो कम पड़ रही है, तो आप चाहें तो 2 साल के लिए सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, पढ़ सकते हैं आराम से, तब तक आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा कहीं ना कहीं, ठीक है। तो UD10 आप याद रखिएगा रेफरल कोड। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।